Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Matar Ki Kachori. ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Matar Ki Kachori बनाने के लिए पहले हम कुछ मसाले को ड्राई रोस्ट करेंगे, जैसे कि धनिया और सौंफ। यहाँ पे मैंने दो भाग धनिया और दो भाग सौंफ ले लिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे शाही जीरा भी ऐड कर सकते हैं, उसको भी रोस्ट करके यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जीरा powder बाद में मसाले में यूज़ भी कर सकते हैं, दोनों में ही कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अभी मैं इसको ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। अब जैसे ये देखिए थोड़ा कलर आना चालू हुआ है, धनिया का जो स्मेल है, अच्छा स्मेल वो आना चालू हुआ है, तो मतलब ये ड्राई रोस्ट ऑलमोस्ट हो चुका। अभी मैंने इसको पीसने के लिए निकाल लिया है। इसको मोटा मोटा पीसना है, बहुत ज़्यादा फाइन powder नहीं करना है। इसको जस्ट ऐसे पीसना है ताकि ये मसाला मुंह में भी आए और बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट ना हो। मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं कितना स्टेज तक इसको पीस रही हूँ। ये देखिए ऑलमोस्ट ये हो चुका है। ऐसा ऐसा इसको मोटा मोटा पीस लेना है। अब मैं यहाँ पे एक कढ़ाई ले रही हूँ जिसमें मैंने थोड़ा तेल ऐड किया है। उसमें मैं मसाला ऐड करूँगी सौंफ और अदरक। अदरक जो है उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। इसको थोड़ा ऐड करके थोड़ा चलाना है, जस्ट हल्का कलर आने तक वेट करना है। पहले मैं सौंफ डाल रही हूँ, फिर मैं ऐड करूँगी अदरक। इन दोनों को जैसे हल्का स्मेल आने तक वेट करना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। अभी यहाँ पे मैं जो मटर है वो ऐड कर रही हूँ। इसको ये मटर अगर मीठी ना हो तो आप इसमें चीनी बाद में ऐड कर सकते हैं। इसको हल्के से ऐसे हल्के हाथों से चला लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे Hing. अब मैं इसमें Hing ऐड करूँगी। इसको थोड़ा चला लेंगे, फिर इसमें मैं लाल मिर्च ऐड करूँगी और इसके साथ थोड़ा आप ग्रीन चिली जो है उसको चॉप करके इसमें ऐड कर दीजिए। मैंने भी थोड़ा ऐड कर दिया क्योंकि हम लोग को थोड़ा तीखा पसंद है। इसको धीरे हाथ से चला लेंगे, फिर इसमें पानी ऐड करेंगे, जैसे मैंने ऐड कर दिया है। अभी इसको थोड़ा ढक के थोड़ी देर तक पकाना है, लेकिन ये ग्रीन सब्ज़ी है तो इसको ज़्यादा देर तक ढक के नहीं पकाना है, नहीं तो सब्ज़ी काला हो जाएगा। अभी मैंने इसका ढक्कन खोल दिया है। अभी इसमें नमक ऐड कर दूँगी और थोड़ा जो मसाला है वो ऐड कर दूँगी जो मैंने पीस के रखा था। अब देखिए पानी धीरे धीरे सूख रहा है, कम हो रहा है पानी। और थोड़ा इसमें मैं जीरा powder भी ऐड कर रही हूँ क्योंकि जीरा मैंने जो जहाँ पे ड्राई रोस्ट किया था वहाँ पे ऐड नहीं किया था। अभी इसको हल्के हाथ से चला लेंगे, ये ऑलमोस्ट डन है। और इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ, मैंने ऑलरेडी बताया था कि ये मटर जो है मीठा नहीं होगा तो चीनी ऐड करना है। आप चीनी ऐड करके थोड़ा इसको चला लें, ये ऑलमोस्ट डन है।
और आखिर में थोड़ा नमक ऐड कर दीजिएगा एज़ पर टेस्ट। ये जो मसाला है मैंने निकाल लिया है, इसको थोड़ा अभी स्मैश कर लूँगी मैं। अच्छे से स्मैश कर लिया है। अभी इसको फ्रिज में रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। इस बीच में हम लोग आटा लगाएंगे। इसमें मैंने थोड़ा Maida लिया है। Maida को नॉर्मली जैसे पूरी का आटा करते हैं ऐसे बनाएंगे। थोड़ा नमक ऐड करूँगी और थोड़ा तेल ऐड करूँगी। मैं यहाँ पे रिफाइन ऑयल यूज़ कर रही हूँ। ये ऐड करके धीरे धीरे हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा इसका हम गूंद लेंगे। और जो डो होगा उतना भी सॉफ्ट नहीं होगा और ज़्यादा हार्ड भी नहीं होगा, मीडियम डो होगा। ये देखिए, ये जो डो है ये उतना भी हार्ड नहीं है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। अभी इसको हम थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। मैं ऊपर थोड़ा तेल लगा रही हूँ ताकि ये सूखे ना। इसको 10 से 15 मिनट रेस्ट के लिए हम छोड़ देंगे। इसको ढक के 10 से 15 मिनट रख देते हैं। चलिए अब हम पूरी बनाते हैं। पहले इसको ऐसे थोड़ा रोल कर लेते हैं, फिर इसमें ऐसे कप टाइप का बनाएंगे। बीच का जो कप होगा वो ज़्यादा पतला नहीं होगा। ज़्यादा पतला होगा तो जब हम स्टफिंग उसमें ऐड करेंगे तो वो फट जाएगा। तो मैं साइड का जो है उसको ज़्यादा पतला रख रही हूँ, बीच का मैं मोटा रख रही हूँ। इसमें अभी फीलिंग ऐड कर रही हूँ। फीलिंग ऐड करने के बाद उतना ज़्यादा भी फीलिंग ऐड मत करिए, मीडियम फीलिंग ऐड करें इस पर। फिर साइड जो है साइड को धीरे धीरे थोड़ा पतला करके फिर इसका ऐसे मुंह ढक लेना है। ये अभी ऐसे इसको धीरे धीरे रोल करके हम इसका मुंह बंद कर लेंगे। और जब भी इसका मुंह बंद हो जाएगा इसको ऐसे रोल कर लेंगे ताकि इसका जो फीलिंग है वो बाहर ना निकले। और पहले आप इसको बेले ना, इसको पहले थोड़ी देर हाथ से प्रेस कर ले। हाथ से थोड़ा प्रेस जैसे मैं कर रही हूँ ऐसे धीरे धीरे हल्के हाथों से आप प्रेस कर लीजिए। प्रेस करने के बाद थोड़ा इसका साइज़ इसका बड़ा हो जाएगा, फिर आप इसको धीरे हाथों से बेलन से बेलिए। अभी देखिए, अभी थोड़ा मैं प्रेस कर रही हूँ, ऐसे प्रेस कर लीजिएगा दोनों साइड से। अभी इसको धीरे हाथों से बेलेंगे और इसमें सूखा Maida बिल्कुल भी यूज़ मत करिए। अगर ये किसी भी कारण चिपक रहा है तो आप उस पर तेल यूज़ करिए बेलने के लिए। ये जो पूरी है इसको एकदम धीरे हाथों से बेलना है। देखिए ऐसे चारों तरफ फीलिंग जो है वो फैल रहा है, लेकिन ये फट भी नहीं रहा है। अभी ये ऑलमोस्ट तैयार है, इसको हम अभी तलने के लिए लेंगे। ये देखिए फीलिंग एकदम अच्छी तरह से फैल गया है। अभी देखिए इतना बहुत मोटा भी नहीं है, बहुत पतला भी नहीं है।
मैंने तलने के लिए तेल ऑलरेडी गर्म कर लिया है, इसमें मैं डाल देती हूँ। ये ऊपर आ जाने तक वेट करेंगे, थोड़ा ऊपर आ जाए तब तक। ये देखिए अभी ऊपर आ गया है, अभी इसको दूसरे साइड से पलट लेंगे। और गाइज़ ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा लेटेस्ट अपडेट के लिए। ये देखिए इसका कलर ऐसे हो गया, मैंने दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लिया है। अभी मैं इसको निकालूंगी। ये पूरी पूरा रेडी है, मैंने इसको निकाल लिया है। अभी मैंने निकाल लिया है इसको। अभी ये देखिए पूरी पूरा बन के तैयार है। ऐसे आप बना सकते हैं। Thank you so much for watching.